हेलो फ्रेंड्स मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे लिटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस बेल आइकन को भी ज़रूर दबाए ताके मेरे हर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे महले मिलती रहे हे एवरिवन आज मैं बनाने वाली हूँ कॉसे दिला यहाँ पर मैं कॉसे दिला बिना ओवन के बची होई चपाती में से बनाने वाली हूँ तो इस रेसिपी को आप ज़रूर देखेगा और इसे ट्राइपी कीजिएगा आपको ज़रूर पसंद आएगी तो चलिए हमें इसके अंदर फिल्ड किये जाने वाली सबसी को राड़ी करना पड़ेगा इसके लिए यहाँ पे मैं एक कड़ाई गरम करने के लिए रख रही हूँ कड़ाई हल्की सी गरम हो जाने के बाद हम इसमें डालेंगे यह डिट चमच जितना ओईल यहाँ पे मैंने ऑलिव अगर आपके नहीं है तो अब रेगिलर आपकर सकते हों गरम हो जाने के बाद हम इसमें डालेंगे यह बारी कट हुआ लाय सुन अब इसमें डालेंगे यहाँ बारी कटे हुई हरिमेज इसे थोड़ा सा फ्राई होने के बाद हम इसमें डालेंगे ये प्याज यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज की प्याज को इस तरह लंबी शिप में कट कर लिया है प्याज को हमें हलका सा पकने देना है इस तरह से प्याज हलके सी पक जाने के बाद डालना है यह दो इसमें डालना है bet zinc double время तो एहां पे में तो यह ईंपिन और यह यलो दाल रहे हूँ अगर आपके पस अंगर सकते हैं और यहां और यह दो कास review मतलत आ तो आहिए तो A कैबेज यहां पर मैं तक्रीबन डाइसो ग्राम जितनी कैबेज का इस्तमाल कर रहे हूँ अब इन सारी सबजीों को मिक्स करके हमें अच्छी तरह से पकने देना है हलकी सिपक जाने के बाद हम इसमें डालेंगे यह थोड़ा सा मरी पाउडर और यह थोड़ा सा नमक नमक आप अपने टेस्के साब चला डाल सकते हैं मिक्स करने के बाद इसे हमें दो तिन मिंट के लिए और पकाना है यह सबजीया अच्छी तरह से पक चुकी है अब हम इसमें डालेंगे यह एक चम्मच इतना टॉमेटो कैचप एक चम्मच रेड चिली सोस मिक्स कर लेंगे इसको सबजीयों के साथ अब मैं इसमें डालूंगी यह एक चम्मच मायोनीस मायोनीस डालने से यह जो सबजी का टेक्शर है वह बहुत ही क्रीमी हो जाता है अगर आपको ज्यादा मायोनीस का टेस्ट पसंद है तो आप ज्यादा भी डाल सकते हैं मायोनीस से इसका जो फ्लेवर है वह बहुत ही अच्छा आता है इसके बाद हम इसमें डालेंगे यह आदी जमच जितना ओरेगानो और आदी जमच रेड चिली फ्लेक्स इसको मिक्स कर लेंगे यह जो हमारी सबजी है फिल करने के लिए वो बिलकुर एड़ी है अब चलते है नेक्स प्रोसेस में यहाँ पर मैंने एक चपाती ले लिए चपाती के उपर सबसे पहले हम यह मायोनिस लगाएंगे मायोनिस को हमें अच्छी तरह से पूरी चपाती के उपर लगा लेना है यहाँ पर मैंने वीबा का mayonnise यूज किया है अगर आप चाहे तो किसी भी brand का mayonnise यूज कर सकते इस तरह से लगाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे यह चीज, चीज को हमें चपाती के एक साइड में ही डालना है यहाँ पर मैंने यह mozzailing la cheese का हिस्तमाल किया है चिसकी quantity भी आप ज्यादा कम अपने हिसाब से रख सकते हैं क्योंकि कुछ लोगों को ज्यादा सी दिखाना पसंद होता है अब इसमें डालेंगे यह जो हमारी vegetable की filling हमने पहले से ही ready करके रखे हुई थी वो इसी भी हमें ऐसे half portion में ही डालना है अब इसमें उपर से डालेंगे थोड़ा सा और चीज अब इसको आदा फोल करके ऐसे हलके हाथों से प्रेस कर लेंगे ताकि गरम होने के बाद चीज मैल्ट होता है तो उसके साथ यह जो उपर का वड़े वो चीपक जाएगा अच्छी तरह से अब चलते है next step में मैंने यहाँ पे stop पे एक तवे को गरम कलने के लिए रखा है अब हम इसमें डालेंगे यह थोड़ा सा ओली ओई अब इसके उपर डालेंगे यह जो हमारा रेडी किया हुआ कासे डिलो है वो कासे डिलो को हमें दीमी आज पे हलका ब्राउन कलर का होने तक पकने देना है दीमी आज पे पकने देने पर इसका जो अंदर का चीज है वो अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा थोड़ी तेर के बाद हम इसे इसे पलट लेंगे यह दिखिए यह हलका ब्राउन कलर का हो चुका है इसे हमें ऐसे हलके हातों से प्रेस करते रहना है थोड़ी थोड़ी देर में उपर से ताकि यह जो चीज मेल्ट होए तो उसमें रोटी का जो लेयर है वो अच्छी तरह से चिपक जाए थोड़ा सा ओल ललनेंगे चारो और दूसरे साइड से भी हमें ऐसे बिल्कुल ब्राउन कलर का होने तब पकने देना है यह दिखिए यह दूसरे साइड से भी अच्छी तरह से पक चुका है अब हम इसे निकाल लेंगे निकालने के बाद हमें इसे सैंड्विच की तरह ही दो टुकडों में कट कर लेना है यह हमारे कौसे दिलो जो हो है बुल्कुल रडी हो चुका है